अमनीकुम आज मैं आपको रिबिन की हेल्प से फ्लावर बनाना सिखा रही हूँ ये दो मेरे पास रिबिन है ये रिबिन आदा इंच का है और ये रिबिन एक इंच का है इस वहले रिबिन को मैं धाई इंच लंबा काट लूँगी 2.5 और इसको 3 तो अब मैं पहले आपको स्कुर्ण करके बताती हूं और फिर हम आगे शुरू करते हैं इसके 5 पीस मैंने इसके और 5 पीस मैंने इसके काट ले ने ये फ्लावर बनाना इसको मैं 2.5 पर अब मैं तो पॉइंट फाइफ पर रिबिन को सिक्यूर कर लूँगी पहले मैं इसके सारे इंड़्ेंड वह व करती जाओं कि सारी स्ट्रिप्स मैंने रेडी कर रही है इस तरहां से अब मैं इसनको दोनों को एक दूसरे के ऊपर नीचे रखके मैंने अरेंज किया है और एंड से इस तरहां से मैं इसको निडल की हल्प से मोटे-मोटे स्टिच करती जाओंगी टांके लगाती जाओंगी बस आप सब को यह सेंटर बस याद रखें कि यह वाइली वाइट स्ट्रिप मेरी हूं सेंटर में आएगी और रेड और इसका एंड दोनों का फिर हमने मिला लेना है और फिर नीडल की हल्प से इसको ऐसे टांके लगाते ज करूंगी कि यह जरा थ्रीडी लोग का एसका अब मैं इन दोनों को आपस में नॉट्स को केंच के और ऐसे यह मैंने सिर्फ नॉट्पे मैंने जोड दिया है यह सारे इसके रफ एज जो है न वो पीछे आ जाएंगे और यह खुलेंगे नहीं क्योंके मैंने मैंने इसको फ्लेम से अच्छे से सिक्योर किया है तो अब मैं इसको इधर ही लॉक कर दूँ जिस पर मैंने यह नॉट लगाई भी थी वो कार्ट दिया है दूसरा अभी मेरे पास यह अब मैं इसको हाथ से आप अब इसको खुद मैं जो है वो एक शेप दूँगी यह अब मैं इसको हाथ से एक शेप दूँगी विए अब इसको हाथ से एक शेप कर दूँगी है और यह रिंग तो मैं बना कर रखती हूं और यह खुल गया और अब यह रिंग मैंने इसके बीच में डालकर और अब मैं एक रेड पर्ल लगा दोंगा यह रिंग भी बैने फ़ाइफ पर्ल को जोड़कर बाद में यहां पर नॉट लगा दिया आखिर मैंने टाइट करके यह अपनी मर्जी का पर्ल यूज कर सकते हैं कुछ भी अब मैं इसको यहां पर सिक्यूर करते हूं अच्छा यह मैंने वैसे चोटा पर्ल डाल के मुझे याद आए इसको जो यह मेरे पास रिंग है इसको भी एक नॉट एक दफा आप नॉट लगा लें इस तरह से अब मैंने इस लेकिन फिर यह मूव नहीं होगा या तो फिर इदर उदर नहीं होगा और यह यह देखें कितना इजी और कितना खुबसूरत फ्लावर है अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें तेंक यू